हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे chicken angara. तो chicken angara बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन प्याज लिया है जिसको कि मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है। दो टमाटर है, चार हरी मिर्च है और थोड़ी सी धनिया पत्ती है। इसके साथ ही सबसे पहले हम चिकन अंगारा मसाला बनाएंगे। तो चिकन अंगारा मसाला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच जीरा लिया है, आठ यहाँ पे बादाम है, आठ काजू है। इसके साथ ही कुछ खड़े मसाले हैं जैसे कि दो इलायची, चार से पाँच लौंग, थोड़ी सी जावित्री और एक चम्मच मैंने यहाँ पे ब्लैक पेपर लिया है और इसके साथ ही आधा इंच के करीब दालचीनी है। तो अगर आपके पास खड़ा धनिया हो तो आप यहाँ पे एक चम्मच खड़ा धनिया भी ऐड कर सकते हैं। मेरे पास नहीं था तो इसलिए मैंने ऐड नहीं किया है। बाद में मैं इसको पाउडर फॉर्म में जो पाउडर धनिया पाउडर होता है वो ऐड कर दूंगी। तो बस सबसे पहले हमें इसको ड्राई रोस्ट कर लेना है। तो इसको बस गैस पे रखना है और फ्लेम को यहाँ पे लो टू मीडियम रखना है और कंटिन्यूसली स्टर करते हुए इसे अच्छे से भून लेना है, जिससे कि ये अच्छे से भून जाए और इसमें एक अच्छा सा स्मेल जो है हमारे मसालों से आने लगे, तब तक हमें इसको भून लेना है। तो इसे बस हम अच्छे से दो से तीन मिनट का ही समय लगता है और ये बहुत ही आसानी से भुन जाता है। इसके बाद इसे ठंडा करके हमें इसका पाउडर बना लेना है। तो बस इसको एक मिक्सर ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और फिर इसका ढक्कन लगाकर इसको हम पीस लेंगे। तो ये हमारा चिकन अंगारा के लिए हमारा मसाला जो है वो रेडी हो चुका है। तो अब हम कुछ पेस्ट बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो हमने टमाटर चॉप करके रखे थे उसको डाल दिया है और जो हरी मिर्च थी चार वो ऐड कर दिया है। तो बस यहाँ पे हम टमाटो का पेस्ट बना लेंगे। तो अब अपने चिकन को मैरिनेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने पाँच सौ ग्राम चिकन लिया है। तो जो हमने टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बनाया था उसको यहाँ पर डाल देंगे और उसके साथ ही मैंने यहाँ पर करीब डेढ़ दो चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाला है। तो दोस्तों चिकन अंगारा में मैरिनेशन जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है और क्योंकि यहाँ पर हम इसको एक साथ ही मैरिनेट करके चिकन को बनाते हैं। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच हल्दी पाउडर डाला है और इसके बाद इसमें मैं एक चम्मच धनिया पाउडर जो है वो ऐड कर रही हूँ। बस अब हम इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। आप चाहें तो इसमें लाल मिर्च पाउडर जो है उसको ऐड कर सकते हैं। इसके बाद जो हमने रोस्टेड मसाला तैयार किया था ना उसको हमें यहाँ पे ऐड कर देना है। तो मैंने धनिया पाउडर इसलिए अलग से ऐड किया क्योंकि मैंने इस मसालों के साथ भून के पीसा नहीं था। अगर आप इसके साथ पीस रहे हैं तो अलग से ऐड ना करें। इसके बाद इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल दें। इसके बाद इसमें दही ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे <clears throat> करीब चार चम्मच मैंने यहाँ पे दही लिया है। तो दही जो है वो ज़्यादा खट्टा नहीं लें, फ्रेश दही लें। तो यहाँ पे मैंने चार चम्मच दही जो है वो डाल दिया है। और बस अब हमें इसको अच्छे से मैरिनेट कर लेना है। हाथों से मसल मसल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि आ, हमारे चिकन जो है हमारा चिकन जो है मसालों के साथ, दही के साथ अच्छे से मैरिनेट हो जाए। क्योंकि यहाँ मैंने जैसे पहले कहा ना कि चिकन अंगारा में मैरिनेशन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पे एक साथ ही हमें इसको मैरिनेट करके अब बस हमें इसको कुक करना है। तो ये हमारा मैरिनेशन रेडी हो गया। इसको आधा घंटा के लिए छोड़ देते हैं। इसके बाद यहाँ पे तेल गरम कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे चार चम्मच सरसों तेल अच्छे से जब गर्म हो जाए ना, उसमें से धुआं निकल जाए, इसके बाद जो हमने प्याज चॉप करके रखा था उसको हम यहाँ पे डाल देंगे। तो दोस्तों अगर आप चाहें ना तो आप पहले से प्याज का ब्रिस्ता बना के उसको ऐड कर सकते हैं मैरिनेशन के साथ ही, बट मैंने इसको यहाँ पे ऐसे भून के जब ये एकदम ब्राउन कलर में आ जाएगा उसके बाद हम अपना जो मैरिनेटेड चिकन है उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। तो आप इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। अगर आप प्याज को पहले फ्राई नहीं कर पाए हैं या आपके पास आ, या आप नहीं करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से भी ऑन the spot प्याज को एकदम ब्राउन फ्राई करके बना सकते हैं। तो हमें एकदम प्याज को यहाँ पर डार्क ब्राउन कलर का फ्राई कर लेना है। तो उसको हम फ्राई कर लेते हैं। तो ये जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारा प्याज जो है एकदम अच्छा सा गोल्डन ब्राउन फ्राई हो चुका है। तो हमने जो चिकन मैरिनेट करके रखा था ना, बस उसको हमें यहाँ पे डाल देना है। और बस अब हमें कुछ नहीं करना है, बस हमें इसको आ, मतलब बीच बीच में स्टर करते रहना है और ढक के हमें इसको कुक होने देना है। सारे मसाले और चीज़ तो हमने पहले ही इसमें ऐड कर दिया है। तो बस इसको हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से एक बार इसको हम हिला देते हैं स्पैचुला की सहायता से। इस बार इसको एक बार अच्छे से चला दें जिससे कि ये तेल के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए और फिर इसको अच्छे से हमें कुक कर लेना है। तो ये बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही झटपट बन जाती है और एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल जो है इसका टेस्ट जो है ना एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल आता है चिकन अंगारा का। तो आप इसको घर पर आसानी से ट्राई कर सकते हैं। इसको बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और इसका फ्लेवर जो है ना बहुत ही अलग सा फ्लेवर आता है। तो बस इसको अच्छे से एक बार हमें चला लेना है और अब हमें इसको कुक करना है। तो आप जितना टाइम इसकी कुकिंग पे लगाएंगे ना उतना ही आपके चिकन का टेस्ट जो है वो अच्छा आएगा। तो मैं यहाँ पे शुरू में थोड़ा सा चला रही हूँ, बस थोड़ा सा स्टार्टिंग में हम चला देंगे ताकि ये चिपके ना। और उसके बाद हमें इसको ढककर छोड़ देना है आराम से। यहाँ पे फ्लेम को एकदम लो कर दीजिए और आराम से इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक के छोड़ दीजिए, जिससे कि ये आराम से अपना कुक हो जाए। बीच बीच में आप इसको चाहें तो खोल के चला सकते हैं ताकि ये नीचे से चिपके नहीं। तो मैंने यहाँ पे इसको दस मिनट के लिए छोड़ दिया था। तो ये देखिए कितना पानी छोड़ चुका है, जबकि हमने इसमें कोई भी पानी ऐड नहीं किया है। सिर्फ ये प्याज और जो दही था उन्होंने ही और चिकन ने ही पानी जो है वो रिलीज़ किया है। तो एक बार हम इसको अच्छे से चला देते हैं।
तो यहाँ पे मैं एक बार इसको अच्छे से चला दे रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा चिकन अंगारा जो है ऑलमोस्ट कुक हो चुका है, जैसे कि आप देख रहे हैं। ये देखिए एकदम लेग पीस से जो है आ, जो चिकन का जो लेग पीस है उससे देखिए मांस भी अलग होना स्टार्ट हो गया है। That mean कि हमारा चिकन जो है ऑलमोस्ट कुक हो चुका है। तो बस इसको एक बार ऐसे चला लेते हैं। तो यहाँ पे आ, पीस को भी मैंने कट करके देखा तो ये भी एकदम अच्छे से कुक हो गई है। तो बस इसकी ग्रेवी जो है हम ऐसे सेमी ड्राई ही रख रहे हैं, ज़्यादा हम इसको ग्रेवी को ज़्यादा थिन नहीं करेंगे। तो ये हमारा एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन अंगारा बनके तैयार हो चुका है। और ये देखिए सामने से कितना परफेक्ट लग रहा है और एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल जो है इसका टेस्ट जो है वो बनके तैयार हो चुका है। तो अब हमें इसे चिकन अंगारा इसका नाम है, इसलिए हम इसे थोड़ा सा स्मोकी टेस्ट देंगे। तो स्मोकी टेस्ट देने के लिए मैंने यहाँ पे कोयले को गर्म कर लिया है। तो एक बर्तन डाल देंगे और उसके ऊपर कोयला डालकर उसके ऊपर एक चम्मच घी डाल के इसको ढक देंगे। और जब तक ये धुआं जो है इसके अंदर है तब तक हमें इसे ढक कर रखना है और धुआं ख़त्म होने के बाद हम ढक्कन हटा के कटोरी निकाल देंगे। तो इस तरीके से हमारे चिकन के अंदर बहुत ही अच्छा स्मोकी फ्लेवर आ जाता है, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल इसका टेस्ट जो है वो बन के तैयार हो जाता है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि एकदम गर्मा गर्म एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल हमारा चिकन अंगारा जो है बन के तैयार हो गया है। खाने में बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। तो चलिए इसको सर्व कर कर लेते हैं। तो ये देखिए हमारा एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन अंगारा बनके तैयार हो चुका है। आप इसको रोटी के साथ, नान के साथ, पराठे के साथ या सिंपल स्टीम राइस के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बट नान के साथ इसका कॉम्बिनेशन जो है बहुत अच्छा लगता है। तो आप इसको बटर नान के साथ ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही अमेजिंग इसका टेस्ट लगता है। तो आपके घर अगर कोई गेस्ट आए तो आप इसको बना के उनको खिला सकते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई होगी तो मेरे चैनल को फटाफट से लाइक एंड शेयर करिए। नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते रहेंगे नई रेसिपी वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेरे चैनल को देखते रहिए। Thanks for watching.